जय श्री कृष्णा दोस्तों B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको दिवाली के दिन किया जाने वाला एक ऐसा उपाय बता रही हूँ, क्योंकि दिवाली पर देखिए बहुत ही सर्वार्थ सिद्ध योग बना हुआ है। कई वर्षों के बाद ऐसा दुर्लभ महासंयोग देखने को मिल रहा है। दोस्तों, इस दिन बहुत ही सर्वार्थ सिद्ध योग बना हुआ है। भगवान शंकर की कृपा नौ भाग्यशाली राशियों पर हो रही है, माता लक्ष्मी की कृपा हो रही है और इन नौ भाग्यशाली राशियों को धन प्राप्ति के, संतान प्राप्ति के बहुत अच्छे योग बन रहे हैं। साथ ही अगर आप ये उपाय करेंगे तो यकीन मानिए आपकी जो भी मनोकामना है, चाहे संतान की है, पुत्र की है, नौकरी की है, विवाह की है, वो अवश्य ही पूरी होगी। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने B S sharma family channel को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब अवश्य ही कर ले, बगल में बेल आइकन को दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। दोस्तों, इस उपाय को आपको देखिए सुबह से शाम तक, रात तक कभी भी कर सकते हैं, लेकिन आपको जो उपाय करना है उस वस्तु को आप पहले ही तोड़कर आप अपने घर ले आए। दोस्तों, इस उपाय को करने के लिए आपको वट वृक्ष का एक पत्ता लेना है, बिल्कुल साफ सुथरा पत्ता होना चाहिए। और देखिए, वट वृक्ष भगवान शंकर का स्वरूप माना जाता है, उनका रूप है, तो आप उनसे प्रार्थना करें कि हे प्रभु, हम आपका पत्ता ले रहे हैं इस कार्य के लिए, इस मनोकामना पूर्ति के लिए। दोस्तों, इस तरह से प्रार्थना करके आप एक बरगद का पत्ता ले लें, उसको अच्छे से आप साफ सुथरे धो लें और थोड़े से गंगा जल के छींटे लगाएं और उस पर आपको देखिए थोड़े से जो अक्षत होते हैं यानी साबुत चावल वो रखने हैं और साथ ही सुपारी रखनी है। सुपारी देखिए गणेश जी का स्वरूप माना जाता है और आपको एक सुपारी रखनी है। साथ ही आपको देखिए पाँच या तीन या फिर एक गोमती चक्र रखने हैं। आप तीन ले सकते हैं, एक ले सकते हैं या पांच रखें। इन सभी वस्तु को लेकर आप देखिए किसी भी शिव मंदिर में जाएं, भगवान शंकर का पूजन करें और अपनी मनोकामना बोलकर आपको मतलब शिवलिंग पर अर्पित कर देना है। भगवान शंकर के आगे देखिए आपको घी का दीपक जलाना है। आप चौमुखा दीपक भी जला सकते हैं या एक दीपक भी जला सकते हैं। आप अपनी इच्छा बोलकर आपको शिवलिंग पर अर्पित कर देना है। और शिवलिंग से जब आप बाहर आ रहे हो तो आपको देखिए शिवलिंग की तरफ पीठ नहीं करना है, आपको मतलब शिवलिंग की तरफ मुंह करके ही बाहर निकलना है और पीछे मुड़कर आपको नहीं देखना है, ताकि आपको ना तो कोई टोक लगनी चाहिए, ना आप किसी से बात करें, आपको सीधा अपने घर आना है। दोस्तों, यकीन मानिए ये छोटा सा उपाय है, लेकिन अगर आप दिवाली के दिन इस उपाय को कर लेते हैं तो यकीन मानिए आपको निश्चित ही आपकी जो मनोकामना है वो अवश्य ही पूरी होगी, क्योंकि भगवान शंकर की कृपा नौ भाग्यशाली राशियों पर हो रही है, साथ ही माता लक्ष्मी की कृपा हो रही है। दोस्तों, इस दिन देखिए नौ भाग्यशाली राशियां हैं जिनको संतान प्राप्ति के साथ साथ धन प्राप्ति के बहुत अच्छे योग बन रहे हैं।
साथ ही दोस्तों, इस दिन माता लक्ष्मी का जब आप पूजन कर रहे हैं तो माता लक्ष्मी को एक कमल का पुष्प अवश्य अर्पित करें अपनी मनोकामना बोलकर, और साथ ही इत्र भी अवश्य अर्पित करें। दोस्तों, ये दो उपाय आपको दिवाली के दिन अवश्य करना है। यकीन मानिए आपकी जो मनोकामना है वो अवश्य ही पूरी होगी। देखिए, नौ भाग्यशाली राशियों में सबसे पहली जो राशि है मेष, वृष, मिथुन, कर्क, तुला, धनु, वृश्चिक, कुंभ और मीन। ये नौ भाग्यशाली राशियां हैं जिन पर महादेव की कृपा हो रही है। इनको निश्चित ही संतान सुख की प्राप्ति होगी। बहुत सी राशियों को तो पुत्र प्राप्ति के बहुत अच्छे योग बन रहे हैं और माता लक्ष्मी की इन पर कृपा हो रही है। दोस्तों, दिवाली के दिन ये छोटा सा उपाय अवश्य करें, निश्चित ही आपको लाभ मिलेगा। आपकी जो इच्छा है वो अवश्य ही पूरी होगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक अवश्य ही करें। आप सभी को।